लक्षमन जी जैपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका जी बताईए आप मैं जैपूर से गोलगा हूँ मेरे मेरे कफ़वा और खांची गले में खरांच रहता है और ACDC ज़्यादा रहती है चीक जो दिखिए विकनस्का लिख लीजे पैन है आपके पास तो साथ साथ जो हमारे किचन में होती है साथ सौट जीरा अज्वाई ये 100-100 गराम लीजे और इसमें 1.500 गराम गॉंद मौरिंगा गॉंद मौरिंगा इसे सेजन का गॉंद भी कहते हैं और सेजन को ड्रम स्टिक कहते है जो एक बड़ी सी आपने देखा होगा लोग खाते हैं एक सब्जी जो लंबी सी भिंडी कहलाती है सहजन उसे कहते हैं मौरिंगा इंग्लिश में कहते हैं मौरिंगा का गौन आता है गम तो वो डेर सो ग्राम इसे मिला ज़िए पौडर बनाई है और एक चम्मस सुबा एक चम्मस शाम मैंने तीन चार गिराम आपको खाना है जिस दिन से शुरू करेंगे उस दिन से आपको फाइदा शुरू होना मुमकिन है नेक्स कॉलर है महींद्र जी अलीगर से हमारे साथ स्फागत है आपका महींद्र जी हालो प्रश्न कीजिए दाक्षा नमस्कार मुझे जो है मेरी उम्र है टिक्स्टीक बर जी तो मुझे जो है मुझे बाइब पैर में इस से लेकर के बिड़ली पत्र दर्व है जनौरी से चीक है मेरे जो है मुझे सुहर की भी प्रवडम है हम तो मैं क्या करूँ मेरे हिप्स से लेकर के पिंड़ली तक दर्व है जन्वरी के है परले बताईए आपके घर में वेस्टन ट्वालेट है घर में वेस्टन ट्वालेट है ऐसा कुर्सी वाला कुर्सी वाला है लेकिन मुझे तादादार उसमें पूर्ण में जाए नहीं मैं आपकी बीमारी ऐसी है कि आपको वेस्टन टायलेट पर अपनी ज़रुत पूरी करनी चाहिए जहां आपके दर्द है हिप में जमीन के टायलेट में बैठने से बहां पर यह जोर पढ़ता है हमें पता नहीं चलता और आप जिसम में हलके होंगे इस तवजें से आपको पता नहीं चलता आप सबसे पहले तो यह जरूरी कि आपको उस पर जाना है फारिख होने के लिए दूसरा एक किलाज में बताता हूं एक गौंड आता है गौन सिया सिया काले को कहते है काला गौन भी कहते है और गौन सिया भी कहते है एक रो मैटेरियल है अच्छा सा महेंगा भी आता है नकली बहुत मिलता है तो वो गौन सिया ले लिजे इसका पाउडर बनाएं इसकी गोलिया बनाएं चने की या मटर की बराबर थोड़ी बड़ी या छोटी लेकिन इतनी रहनी चाहिए चने या मटर की बराबर सुबा नाशते के बाद बगेर चर्वी के दूस से खाईए और एक रात तो खाने के बाद बगेर चर्वी के दूस से खाईए ये 100 ग्राम गौन खतम होने से पहले आपका फाइदा होना मुम्किन है बलकुल जैसे कि आपने हकीम साहब यहां पर गौनसिया की बात करी है आपने कहा है कि असली नकली भी होता है तो इसकी पहचान कैसे होगी कि ये गौनसिया सही है एछ ही ये जड़ा बड़ा होता है जी को स्या कहते है लेकिन ब्राउन का होता हुटा मैंम बाउन ऑलब खास के में इसने कर्वी डवाने देखी तो लोग समझें नीम कर्णे करेला कर्णे है कित्वी चीज़ और करवी लेकिन उसे के हाम में कुछ भी नहीं, मैं तो नीम के पत्ते हो ऐसी खा जाते हूं, कुई बात है, अपने घर सबसे बनाता हूं, करवी हम सबसे बनाया, कुछ लोगे चायों कडवी बनाई चायों कालवी बनाई। चयमतिजा मेहा दो दिन हो जाएं किन्ता करभा होता है अच्छा महेंगा भी Не होता महेंगा इसे कहते हैं लेकिन यह ऐसे दस-बारा रूप eh रोज की खुराक पड़ती मुझे हैं मनुझे दू बारा आप खुराक खाएंगे तो दस या बारा रुपे रोज का खर्चा है तो दस बारा रुपे तो कोई भी डॉक्टर इससे जादा पचास रुपे तो फीस ले ले लेता है तो यह सौ ग्राम खतम होते होते बेश्टर मरीज ठीक हो जाते तो इसे इस्तिमाल करें और वजर नहीं उठ अक्सर ख्याल नहीं रखते और जो आज के इस दौर में हम बहुत तेज एंटीबाइटिक दवाईयां बहुत तेज किसम के पेनकिलर खाते हैं तो उसका असर दो चीजों पर बहुत ज़्यादा होता है किड्नी और लीबर लीबर हर उस बुखार के बाद जिसमें हमें लगती है सर्दी लगती है दांत बजने लगते हैं सर्दी से जैसे मलेरिया मलेरिया की दवा हम खाते हैं या किसी और तेज बुखार की तो लीबर को बहुत तकलिफ उठाने पड़ते है कि कि ये एक ऐसी जहरीली दवा है जिसको उबालने और च्छाने में हमारा लीबर ख हम जो भी खाते हैं जहरीला, गंदा या गंदगी जिसे पेट में चली जाए तो यह उसको उबाल चान कर आगे जाने देता है जब तक वो से पाक नहीं कर देता जहर से हमारी बॉड़ी को सप्लाई नहीं करता वरना आदमी जिन्दगी नहीं जी सकता तो लीवर का जरूर खय पागत है आपका हालो हालो हानमस्कार जी जी आदा आप जी मैं अब नेस्किंग बोल रहा हूं जी यह ना मेरे को जनना था ना भाइस के बारे में बताई बड़ी बेट बहुत ज़्यादा गेन होता जा रहा है जी कि उम्री इस्टी करिक पूछना था उनकी एज कितनी है पागत है जी आपकी पतनी की जी मैं नमस्कार जी आदा एज मैं अब ली सिंग बोल रहा हूं जे रधा जूं से यह ना मेरे को अपनी बाइस के बारे में पोछना था ठीक है उनका ना बोड़ी बेट जो है वो बढ़ता जा रहा है तू थाउजन नाइन में उनका बोड़ जा दीजिए अच्छे बहुत कम उम्र है और हमारे गावों में मिसाल दी जाती के मुटापा और बुड़ापा एक सी चीज़े ये बात उनको बताईए मेरी तरफ से और उनके खाने में जो सब्जी सालन घर में जो भी आप खाते हैं इतनी सारी अद्रक रोजाना इतना सारा लहसन डाला करें हम अक्सर कंजूसी में इतनी सी सा लहसन इतनी सी अद्रक डालते हैं जीरा भी खूब डालें और वेजिटेबल ओयल का इस्तमाल करें एक दिन में पांच बार गरम पानी पीएं और इसके लिए दवाएं भी बहुत में एक चम्मच धनिया और आधा चम्मच जीरा डिड़ गिलास पानी में उबाले और इतना उबाले के आधा रह जाए ये एक बार रोजाना जरूर पिलाए और भी अगर इसको अच्छा करना तो एक चुटकी खाने का सोड़ा इसमें मिला दे ये आप उपचार करेंगे तो आपकी पत्नी को फायदा मुम्किन है लेक्स्ट कॉलर है सतेंद्र जैन जी दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है आपका हालो हालो जी बताईए इस कितनी है सतेंद्र जी और कब से ये परिशानी है ये परिशानी कब से एक साल हो गई ठीक है चाह देखिए ज्यादा तर लोगों को मल्टी विटामिन्स की कमी से मुह में छाले होते हैं तो मल्टी विटामिन्स का कैप्सूल लेना शुरू करें कोई भी पैथी का ले अच्छा क्वालिटी का होना चाहिए और एक ग्राम रोज आना आपको लेना है गौंद आता है मौरिंगा का मौरिंगा का गौंद एक ग्राम रोज आना पानी में मिलाकर पिलिया करें आदा ग्राम सुबह आदा ग्राम शाम गौंद मौरिंगा तो आपको फायदा मुम्किन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है हमारे साथ राम अफ्तार जी स्वागत है आपका आप पहले टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजे जी समय यहां पर कम होता है बहुत सारे कॉलर्स होते हैं लाइन में तो टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजिए जल्दी से बताएए क्या जानना चाहते हैं मेरे मैडम भूखने लग दिया है तीन चार साथ में बड़ी परिसानी अब लिकल दोनों टाइम भूखने लगते हैं एज बताएए मेरी एज है सिट्टी सिट्टी पाइव लगा लो जाप ठीकिए तो दीकिए मैं एक ऐसा नस्खा आपको बताने जा रहा हूं जो आज से या कल शुरू करेंगे तो आप आज से नहीं तो कल से फाइदा शुरू होना शुरू हो जाएगा लेकिन वो लिख लीजए आप कलम हो आपके पास पैन हो तो लिख लीजए कभी याद नहीं रहे दीकिए सौट लीजए सौ ग्राम सौट अद्रक के पाउडर को सौट कहते हैं सौट सौ ग्राम जीरा सौ ग्राम अजवाइन सौ ग्राम सौफ सौ ग्राम और सौ ग्राम गौन्द आता है मौरिंगा का मौरिंगा का गौन्द इसे सहजन का गौन्द भी कहते हैं मुश्किल से मिलता है और नकली भी मिल जाता है तो असली लेना इन सब को पाउडर बना लीजे घर में कोई भी चीज पिसी भी मतला ना सब रौ मैटेरियल लेना गौन मौरिंगा भी और धनिया अनिया सब रौ मैटेरियल लेके पाउडर बना लीजे और एक चमच तीन-चार फाइदा शुरू हो जाएगा फॉर्र अ, इन्सका मजबोर कर देता है, लिवर को कि भूख लगा और लिवर चाल को जो सुस पढ़ जाती है, उसको तीज कर देता है, हजम को तेज contraction कर देता है, एसी डिट्री को खतम कर देता Parent son K bibs ककू तोड़ देता है और आपको फॉरन फाइदा शुरू हो जाता है आप ये लेकर देखे मुझे अमीदे आपको फाइदा मुमकिन है तो चलिए देखे इतने कीमती आप लोगों को उपचार यहां पे दर्श को बताया जाते हैं जो आप बहुत अराम से कर सकते हैं लेकिन कॉपी और पेपर लेके जरूर बैठिये क्योंकि एक एक बात आप लोगों को यहां पे अगर हकीम साहब जी बता रहे हैं तो आपको वो वैसे ही फॉलो करनी है कितने ग्राम आपको क्या कुछ लेना है कैसे आप लोगों को पानी का सेवन करना है कैसे आप लोगों को गरम पानी पीना है या जितनी भी बाते आप लोगों को यहां पे बताये जा रही है एक एक बात आप लोग नोट डाउन कर लीजे तो आप वीडियो क्लिप बना के भी एक बड़ दुबारा से सुन सकते हैं कि क्या कुछ उपचार आप लोगों को हकीम सहाब यहाँ पर बता रहे हैं और करके देखिए दर्श को आप लोग फिर दवाईयों को छोड़ देंगे सिर्फ आप लोग अपने आपको स्वस्त महसूस करेंगे और सिर्फ आप लोग युनानी पद्धिती से जुड़ेंगे आरवेट से जुड़ेंगे और देशी उपचार अपनाएंगे और इसे के साथ दर्श को फिर से आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूंगी जब बात आती है अतिया हर्प्स की तो आप सभी जानते हैं यह एक ब्रैंडिट कंपनी है पांसो से भी जादा फ्रेंचाइजी देश भर में है फोन उठाना है नमर्स पे कॉल करना है जो आप लोगों के सामने आपकी टीवी स्क्रीन्स पे लगतार दिखाया जा रही है आईए बात कर लेते हैं नेक्स्ट कॉलर से जी नमस्कार स्वागत है आपका स्वाण जी सरूप जी हां जी मैं आ जी राज़ान से भोग रहा हूं तो क्या raped चोटा बच्चा ए दशेक साल काऊड़ कर आ रहिए चीjes कह डरा साल करना आच्छों पांए दशेक साल का उनके आंक्शों में एलयर जीया है तो मेने उनको पादिया हुस्पितल में तो डॉक्टरों ने बोला कि ये बारा साल का होगा तब तक ऐसे ही रेगा और उसके बाद में रेडी हो जाएगा ठीक है जदिके एक नस्खा मैं बताता हूँ आपको बड़ा कीमती है और ये सब के लिए उस बच्चे के लिए भी है और उन सब के लिए हैं जिनको भी वबाई मरtrans हो जाते हैं जैसे अलर्जी आख से पानी आना आखों का बखार होना ये मौसम बदल्ला है बरसाथ और बरसाथ के बाद के मामलात अखों की बिमारी आइ फ्लू हो जाता है ऐसे लोगों के लिए दिए एक जड़ी बुटी है जिसको कहते है मुंडी बुटी मुंडी बुटी बहुत सस्ती आती है मेरे खादर पांच-दस रुपे की इतनी सारी आ जाएगी कि आपका पूरे महले के लिए काफी तो मुंडी बुटी है आप लिए और दो पीस रात को पानी में डालके जो होता नहीं सकोरा कच्छी बुटी का जो होता है उसमें डालके रख दीजे और सुबह को इसको उबा लिए पानी को एक गिलास पानी को और इतना उबा लिए कि आधा रह जाए पानी रोज आना ये पानी आधा गिलास इस बच्चे को पिलाईए बहुत जल्द इस बच्चे का ठीक होना मुम्किन है तो बहुत जल्दी आपका बेटा ठीक हो जाएगा तो दर्श को देखिए ना सिर्फ आपका बेटा आपका पूरा परिवार तंद्रुस्त हो सकता है एक निरोगी काया पा सकता है देखे दर्श को पहला सुक तो निरोगी काया है और दुनिया का सबसे बड़ा दुख है वो व्यक्ति जो कि अपने परिशानियों से ही निकल नहीं पाता है जो इतने सारे रोग लेकर बैट जाता है कि अब तो इसका देखने को मिलेगा लेकिन सयम रखना होगा थोड़ा सा इंतजार आप लोगों को जरूर करना होगा पोन उठाए नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आप लोगों के सामने लगतार दिखाये जा रही है